कहते हैं कि एक सच्चा अभिनेता ही लोगों के दिलों में जगह बना सकता है। आज हमारे साथ मौजूद हैं एक ऐसे अभिनेता जिन्होंने लोगों के दिलों में एक खास जगह बनाई हुई है। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं शाहबाज़ खान की। आइए उनसे बात करते हैं कि उनका कैसा रहा अब तक का सफ़र बॉलीवुड में। बहुत बहुत धन्यवाद सर आपका हमारे चैनल के साथ बात करने के लिए। सबसे पहले मैं आपसे पूछना चाहूँगी कि आप इतने सालों से बॉलीवुड इंडस्ट्री में काम कर रहे हैं, टेलीविज़न में काम किया, सीरीज़ में काम किया, तो अब तक का सफ़र आपका कैसा रहा है?
बहुत अच्छा सफ़र रहा। सबसे पहले तो Lucknow के तमाम लोगों को, बाशिंदों को मेरा बहुत बहुत नमस्कार, सलाम, सत श्री अकाल और राम राम। मैं बहुत मतलब यहाँ पे Lucknow इस बार आया हूँ तो वैसे तो अक्सर आता रहता हूँ, लेकिन इस बार मैं आया हूँ ख़ास तौर से रूबरू फाउंडेशन का प्रोग्राम है। इरशाद राही साहब और अज़हर हुसैन साहब जो हैं, उन्होंने ये ऑर्गेनाइज़ किया प्रोग्राम। इसमें एक पुस्तक विमोचन हुआ जिसका नाम ज़ख्म है, जो इरशाद राही साहब ने लिखी, और एक एक एहसास दिलों के, इसमें 53 कवियों का के कविताएँ, कविताओं का संग्रह है। उसके लिए मैं यहाँ हाज़िर हुआ और Lucknow आकर हमेशा मुझे बहुत अच्छा लगता है। हमारे मुख्तार अंसारी साहब हैं, ये भी बहुत क्या कहते हैं, जुझारू और मेहनती सोशल एक्टिविटी एक्टिविस्ट हैं, वो भी हमारे साथ हैं यहाँ पे। और ये बॉलीवुड का सफ़र तो अच्छा सफ़र रहा। मैं समझता हूँ कि एक्टर जो है वो एक ख़ास खुदा का, ईश्वर का प्रताप होता है। एक जो भी कला का एक्टर ही नहीं, किसी भी कला का के, के क्षेत्र में जो इंसान जाता है, चाहे एक्टिंग हो, चाहे डायरेक्शन हो, चाहे कवि हो, चाहे संगीतकार हो, चाहे और भी जितने भी कला के क्षेत्र हैं, उसमें कलाकार, कलाकारों पे ख़ास तौर से ईश्वर का एक प्रताप, एक नूर आ, होता है। ख़ास ख़ास लोग होते हैं ईश्वर के। तो मुझे तो बहुत खुशी होती है कि मैं एक ऐसे व्यवसाय में हूँ, ऐसे ऑक्यूपेशन में हूँ जो कि साहित्य के साथ जुड़ा हुआ है और जिसमें जिसमें मुझे अपना, अपनी आवाज़ पहुँचाने का मौका मिलता है।
इस सफ़र की शुरुआत की अगर हम बात करें तो क्या लगता है आपको कि बचपन से ही आपका सपना था कुछ कि मुझे अभिनय अभिनेता बनना है, अभिनय करना है, या कुछ उम्र के बाद आपको एहसास हुआ कि आप एक अच्छे कलाकार बन सकते हैं?
नहीं, कुछ उम्र के बाद ही हुआ। बचपन में तो फिल्मों का बहुत शौक़ था, बहुत फिल्में देखी, बहुत सारी मतलब फिल्में देखी और फिर आ, सिलसिला शुरू हुआ कि चलो भाई हम एक्टर बनने की कोशिश, कौन नहीं चाहता हिंदुस्तान में हर नौजवान किसी ना किसी मोड़ पे अपनी ज़िंदगी के ये ज़रूर सोचता है कि मैं काश मैं एक्टर बन जाऊँ। हर किसी को ये सपना होता है कि भाई मैं काश मैं कला के क्षेत्र में, ख़ास तौर से एक्टिंग में आ जाऊँ। और इसलिए मेरा भी था, लेकिन मैं सिंगर भी बनना चाहता था। इत्तफाकन एक्टिंग में खुदा ने मुझे मौका दिया, संजय खान साहब, अकबर खान साहब और नीरजा गुलेरी और इतने बड़े बड़े मेकर्स ने मुझे मौका दिया। और फ़िल्में इतनी सारी सनी के साथ और सारे एक्टरों के साथ फ़िल्में करने का मौका मिला। तो मुझे एक तरह से मेरा सफ़र जो है बड़ा अच्छा रहा है।
बहुत बहुत धन्यवाद आपका मैं चैनल से बात करने के लिए। तो ये थे हमारे साथ शहबाज़ खान, जिन्होंने बताया कि किस तरीके से वो कामयाब रहे हैं लोगों के दिलों में जगह बनाने के लिए। कैमरा पर्सन संतोष के साथ मैं आकांक्षा मिश्रा, My Bharat News, Lucknow.